हेलो स्टुडेंट्स स्वागत है आप सभी का और एस अकेडमी में मेरा नाम है मेहुल और मेरे साथ है आज विनीद सर और हम दोनों आज आप सभी को हेल्प करने वाले हैं आप सभी के जेई मेंस के एपरिल अटेम्ट में आने वाले जो कोश्चन्स हैं उनके आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं बच्चों पीवाई क्यूस और जो टॉपिक है हम लोग का आज वो है यूनिट सैंड डायमेंशन विनीद सर आप बताईए कि कैसा टॉपिक है क्या है यह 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 टॉपिक आपका बहुत इजी टॉपिक है और इससे अच्छी चीज यह ह है कि हर बार दो या तीन कोश्चन जरूर आते हैं तो अप्रेल के अटेम्ट में भी आपके में दो या तीन कोश्चन जरूर आएंगे तो इसमें आपके पीवाई क्योंकि बहुत इंपोर्टेंस बढ़ जाती है क्योंकि आप देखेंगे कि पीवेस्टेस के कोश्चन आज और सभी के सभी topics जितने भी previous years में आई हुए हैं, repeated questions को हटा दिये गए हैं, लेकिन कुछ-कुछ उनके standard questions हम लोग यहां पे pick करके लेकर के आए हैं, और पहला question देखना बच्चों की हमारे पास में क्या कह रहा है, पहला question simple हम लोग के पास में directly, principle of homogeneity से है, क्या कह रहा है, the speed of wave, अब ठीक है यहां पर क्या लिख दिया, speed of wave, speed का मतलब क्या, sir, speed मतलब की V, और इसका dimension हमको मालूम होता है, sir, LT-1 होता है, तो V का dimension तो मुझको मालूम होग है, LT-1, in water is given by lambda की power A, G की power B, and P की power में C, where lambda, G, and rho, अच्छा, यह P नहीं बच्चों, यह rho है, यह rho are the wavelength of the wave, respectively, तो जल्दी जल्दी से बच्चों, हम लोग एक काम करते हैं, सबसे पहले, तो जिनका जिनका हमको dimensional formula मालूम है, सभी को लिखना चालू करते है, lambda का value क्या हो जाएगा, L, और G, G मतलब क्या, acceleration due to gravity, मतलब meter per second square, यानि LT-2, और अगला चीज है, बच्चों, हमारे पास में, density, तो density के लिए, बच्चों, हमारे पास में क्या होता है, M L-3, mass upon volume, और volume होता है L-3, तो यह हमारे पास में इनके सभी के dimensions आ गए है, अब, जो हम लोगों के पास में relation दिया हुआ है, उसके हिसाब से, अब हम लोग इनके सभी के सभी चीज़ों को fit करना चालू कर देते हैं तो यहाँ पर देखना बच्चों, क्या कह रहा है, V is equals to, V is equals to lambda की power A, G की power B and rho की power में C दिया हुआ है, यानि कि V is equals to L की power में A, L T minus 2, इसके whole की power में आ रहा है B, और जो मेरे पास में rho है, मतलब M L minus 3, इसके whole की power में बच्चों आ रहा है, हमारे पास में क्या? C, तो जल्दी से अब एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ पर exponents के case में, हम लोग यहाँ यहाँ पर सभी का है, वो चीज़ कंपेर करके equations फ़र्म कर देते हैं, यहाँ पर V की जगपे में लिख देता हूँ, L T minus 1, in the left hand side, in the LHS, अगर हम लोग देखें, तो यहाँ आ रहा है, L क एक पावर में एक और एक चीज़ आएगा, minus 3C भी आ रहा है, ठीक है, अब बचो, यहाँ पर अगर में इन दोनों की तरफ में, LHS और RHS में, जो पावर से, इनको अगर में compare कर लो, तो मेरे पास में काम काफी ज़्यादा असान हो जाएगा, सर, सबसे पढ़िया असान काम हमारे पास में, जो left-hand side है, यहाँ पर M ही नहीं, M ही नहीं मतलब क्या, यहाँ पर M की पावर में 0 है, M की पावर में क्या है, 0 है, इसका मतलब यहाँ से मैं directly, exponents को, जो पावर से, इनको compare करके लिख सकता हूँ, कि sir, मेरे पास में C की value तो आ गई क्या, 0, C की value 0 आ गई है, और similar है, अगर में T की powers को compare करूँ, तो मेरे पास में दिख रहा है क्या, minus 1 is equals to minus 2, B, या फिर हम लोग लिख सकते है, B is equals to 1 by 2, और यहाँ पर अगर मैं अगला चीज़ देखूं यहाँ पर, तो हमारे पास में क्या दिख रहा है, A plus B minus 3C, मतलब क्या, A plus B minus 3C is equals to 1, अब A की value नहीं मालूम है, B की value हम लोगों ने निकाल ली है, 1 by 2C 0 है, तो A plus 1 by 2 is equals to 1, यानि की A is equals to 1 by 2, तो A की value 1 by 2, B की value 1 by 2 and C की value 0, और ऐसा हम लोगों के पास में एक ही option है, A, B, C की तीनों की respectively value पूछ रहा था, option A is the correct answer, तो बच्चों देखों इस ताइब के simple questions आने वाले हैं, और बहुत असान chapter है, इस chapter में particularly आपको पूरे complete revision के दोरान, सिर्फ और सिर्फ दो घंटे dedicate करने हैं, और उससे तुम्हारे पास में अराम से दो question बन जाएंगे, चलो, अगले question की तरफ देलते हैं, तो minimum time में maximum output हम इस chapter से निकाल सकते हैं, देखते हैं, ये question बहुत standard question है, हमन में दिया हुआ है, x plus ay square multiplied by y minus b equal to rt, तो ये आपको एक equation दी हुई है, और आप से कहा गया, ये x क्या है, x pressure है, और y क्या है, y आपका volume है, और r universal constant of t temperature है, हम से पूचा क्या है, physical quantity equivalent to ratio a by b, तो जो unknown quantities हैं, अगर आप देखो इसमें, a और b, इन दोनों का हम से ratio पूचा गया है, तो ऐसे questions को किसे करते हैं, अगर आपको याद हो, तो इसमें हम use करते है, principle of homogeneity, principle of homogeneity क्या है, principle of homogeneity, है, ये है क्या भई, ये बताता है, हमको हम वही quantity को add या subject कर सकते हैं, जिनकी dimension same हो, तो इसका मतलब क्या है, कि हाँपे अगर हम addition देखें, तो किस-किस का addition हो रहा है, x and a plus y square का addition हो रहा है, इसका मतलब क्या है, कि x की dimension किसके बराबर होना चाहिए, a over y square की dimension के बराबर होना चाहिए, तो पहली quantity तो ये मिल गई हमको, तो यहाँ से अगर हम a की dimension निकाल लें, तो a की dimension बराबर हो जाएगी, x multiply by y square की dimension के, और next आगे देखें हम, second चीज क्या हो रह है, हम उन्ही quantity इसको area subject कर रहे है, जिनकी dimension सेम है, तो अगर आप यहाँ से देखो, तो y minus b है, तो y की dimension किसके बराबर होना चाहिए, y की dimension b के बराबर होना चाहिए, या फिर हम कहें b की dimension y के बराबर होना चाहिए, तो आपको दिया हुआ है, x क्या है, आपके पास pressure है, और pressure की dimension अगर आप देखो, याद नहीं है, कोई बात नहीं है, आपको formula याद होना चाहिए, dimension निकालने के लिए, आपको कोई जरूरत नहीं है, कि आप dimension रठो, जैसे pressure है, pressure बहुत simply, force by area होता है, तो force की dimension आपको मालो में, force होता है, m, l, t minus 2, divided by area होता है, l square, तो आप pressure की dimension लिख सकते हो, better है, आप याद कर लें, लेकिन मैंने आपको बताया है, कहीं अगर paper में आप रुक जाएं, आपको याद ना आए, memory में revise नहीं कर पाऊ, तो आप कैसे करोगे, तो p की जो dimension है, वो किसके बरावर ना चाहिए, m, l minus 1, t minus 2, तो ये p की dimension आगई, जो की हमारा x की dimension है, y की dimension हमें दिया हुआ है, volume के बरावर है, और volume की dimension को हम l q लिख सकते है, I think आपको इस हमाज में आ रहा होगा, बहुत basic है, लेकिन हम से क्या पूचा गया है, हम से पूचा गया है, ay b की dimension, तो मैं a और b की dimension का divide कर दू, ay b की जो dimension होगी, वो बरावर हो जाएगी, अगर हम दे cancel करते हैं, तो आपको x multiply by y के बरावर आ रही है, x की dimension हमने लिख ली है, pressure के बरावर है, m, l minus 1, t square, और इसका multiply हम करते है, l cube से, y की dimension, l cube के बरावर है, तो आप देहां से देखें, तो यहाँ पर आपके पास जो quantity ay b की dimension है, वो किसके बरावर आ रही है, आपके पास, m, l square, t minus 2, t minus 2 है, t minus 2, और अगर आप गौर से देखो, तो यह किसकी dimension है, यह है, energy की dimension, तो इसका correct answer हो गया, तो आपको कुछ dimension याद रहनी चाहिए, और कुछ आप निकाल सकते हैं, और यह principle of homogeneity बहुत basic principle है, हमें से याद रखो, वही quantity add or subtract हो सकते हैं, जिनकी dimension, same, next question करते हैं, चल general MLT, इन ही terms में लिखे रहे होते हैं, यहाँ पर हम लोग base quantities को change कर देते हैं, तो वह एक standard type का problem पढ़ जाता है, if force, velocity and time are considered as fundamental physical quantity, fundamental physical quantities में, अगर हम लोग इनकी मान लेते हैं, अभी हम लोग MLT की जगा पर FV और T को लेते हैं, तो dimensional formula of density will be, अब ठीक है, density का dimensional formula क्या होता है, सर् density का जो dimensional formula होता है, यह actually में होता है ML-3, यह हमारे पास में density का dimensional formula आ गया, इसके बाद मेरे पास में relation आ रहा है, इसको हम लोग को लिखना है किसके terms में, in terms of F, V and T, तो सभी के coefficient, सभी के जो power में रहेंगे, मैं A, B और C unknown मान लेता हूँ, A, B और C को unknown मान लेता हूँ, अब यह की जो dimensions हैं, उनको मैं यहाँ पर mention करता हूँ, ML-3, force का किता होता है, MLT-2, इसकी whole की power में A रहा है, V का किता होता है, LT-1, इसके power में B आ गया, और T तो time ही है, तो T की power में C, अब सभी में, यह मेरे पास में right hand side है, इस right hand side में, बच्चो, हम लोग क्या करेंगे, सारे किसार brackets open करेंगे, और equation बढा लेंगे, in the exponential form, तो यह मेरे पास में क्या बच रहा है, M की power में A, और बांकी इसकी में तो ही नहीं, ठीक है, L की power में A, plus B, और T की power में, minus 2A, minus B, plus C, यह value मेरे साथ किसके साथ में match करना चाहिए, L की power में, ML की power में, minus 3 से, तो यहाँ से बच्चों, अगर मैं देखूं, यहाँ पर compare करूं, दोनों के powers को, तो यहाँ पर मुझका एक चीस तो समझ में आ रही है, कि Sir, यहाँ पर M की power में 1 है, यहाँ पर M की power में A है, तो इसका मतलब, A की value तो Sir, मेरे पास में हो जाएगी क्या, 1, A की value आगे 1, अब दूसरा equation मेरे पास में कह compare कर लेता हूं, तो यहाँ पर दिख रहा है कि A plus B is equal to minus 3, A की value 1 में निकाल ली है, तो B की value क्या आगे बच्चों, minus 4, A आ गया, B आ गया, अब C की value भी निकालना है, तो C के लिए हम लोग टाइम के पास में power है, उसको compare कर लेता है, अब इस तरफ में time का term तो नहीं दिख र रखी है, मैं सारी की सारी values को यहाँ पर put करना, चालू कर देता हूं, minus 2 है किया, तो मेरे पास में आया, minus 2, minus of minus 4 will be plus 4 plus C is equal to 0, तो C की value जो आ रही है, बच्चों मेरे पास में, वो आ रही है किती, minus 2, तो यहाँ से मेरे पास में, again, अब इस point पर, यहाँ पर जो था मेरे पा dimensional formula में लिखना चाहूं, तो F की power में 1, V की power में minus 4 and T की power में minus 2, तो यहाँ से मेरे पास में जो option match कर रहा है, वो है option B, चलिए बच्चों, चलो next, यह जो question है, इसको देखते हैं विटा, इस question में क्या है, आपको लग रहा होगा कि mu 0 की epsilon, mu 0 की dimension निकालनी पड़ेगी, epsilon 0 की dimension निकालनी पड़ेगी, तब आप 5 सा निकाल पाओगे, जबकि अगर आप देखो, आप अगर recall करो, यह memory waste problems है, आपको अगर formula मालो में है, तो dimension निकल सकती है, इस चीज को हमेशा याद रखो, आप अगर यहाँ सोचो, तो आपको कोई formula ऐसा याद आ रहा है, जिसमें अपने mu naught और epsilon को एक साब देखा हो, तो अगर आप याद करें, तो electromagnetic babes में, हम speed देखते है, speed of light, speed of light अगर आपको याद हो, तो क्या होता है, कि अगर हम इसका solution देखें, तो आपको क्या मिलेगा विटा, अगर speed of light देखें, तो speed of light क्या होती है, c equal to 1 over root mu naught epsilon, अगर आपको formula याद आए तो, तो हम यहाँ से answer निकाल सकते है, यहाँ आप देखें, तो c square will be equal to 1 over mu naught epsilon, इसका मतलब क्या है, कि 1 over mu naught epsilon की जो dimension हमें मिलेगी, वो किसके बराबर मिल जाएगी, c square की dimension की बराबर मिल जाएगी, अब c क्या होता है, c is the speed of light, speed of light, अब कोई भी speed हो, speed of light हो, speed of car हो, speed, speed होती है, speed of light की dimension क्या होगी, जो velocity की dimension होती है, तो c की dimension मिल जाएगी अपने को, l over t, तो अगर हम place कर देंगे बिटा, तो answer आएगा, l square over t square, मतलब correct answer हो जाएगा c, कई बात मुचा गया question है, याद रखें इसको, इस formula को, कि mu note और epsilon note अगर एक साथ आ रहे हैं, dimension में, तो आप इस formula का use कर सकते हैं, तो correct answer हो गया हमारा c, चलो बच्चो, next question देखते हैं, next question आगे इन देखना की, जैसा हम लोग कह रहे हैं, कि memory based होना चाहिए, आपको principle of homogeneity आना चाहिए, simple बाते हैं, जल्दी जल्दी से देख लेते हैं, the expression of energy density, अब energy density, small u, energy density क्या होता बच्चो, total energy upon volume, तो energy density का dimension लिख लेते हैं हम लोग, यू का अगर मैं dimension की बात करूं, तो यू का जो dimension आने वाला है मेरे पास में, वो आएगा किता, energy का किता हो गया, ml2, t-2 upon volume, volume का किता होता है, l का, q, तो यह आजाता है, बच्चो मेरे पास में, ml-1, t-2, this is my energy density का dimension, ठीक है, is given by, alpha by beta sin alpha x upon kt, where alpha and beta are constant, x is displacement, ठीक है, अगर x का मेरे पास में displacement है, तो x का भी मेरे को dimension पता चल गया, जो की होता है, simply, l, ठीक है, k is Boltzman constant, sir, अब मेरे को फिर से यहाँ पर गड़ बड़ाती है, sir, मेरे को Boltzman constant करना dimensional formula याद नहीं रहता, अरे बच्चा देख, Boltzman constant, अब तोरे को याद गड़ना है कि Boltzman constant आता कहाँ पर है, बिल्कुल सहीं, ktg जब हम लोग पड़ते थे, वहाँ पर हम लोग के पास में यह Boltzman constant आया करता था, और कैसे लिखते थे, हम लोग वहाँ पर लिखते थे, कि energy per molecule is given by, energy per molecule is given by 3 by 2 kt, अब energy का इस dimension मेरे को मालूम है, ml2t-2 is equal to 3 by 2, एक मेरे पास में, constant है, उसमें कोई dimension होता ही नहीं, अब k का dimension मेरे को नहीं मालूम है, इसको ऐसा लिख लेते हैं, और जी T है, यहाँ पर T time नहीं, temperature है, तो temperature को represent हम लोग dimensional formula में किससे करते हैं, theta से, तो यहाँ से मेरे पास में क्या k का dimension भी निकाल सकता था क्या में, बिल्कुल, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगी, k का भी dimension न constant, ठीक है, और T क्या है, मेरे पास में, temperature है, the dimensions of beta will be, अच्छा, अब beta का dimension पूछ रहा है, सर मेरे को यहाँ पर तो alpha by beta और alpha और beta दोनों ही unknown है, तो यहाँ पर देखते हैं अंदर, अब बच्चों देखना, sign जो है, sign, जो कोई भी मेरे पास में trigonometric function होता है, तो इसके अंदर जो भी value जाएगी, that must be a dimensionless quantity, तो यहाँ पर मेरे पास में कोई भी dimensionless quantity ही जा सकती है, इसका मतलब मेरे को एक चीज मालूम है, कि alpha x upon kt, इसका complete dimension क्या होना चाहिए, 0, मतलब क्या m की power 0, l की power 0, t की power 0, या फिर इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, 1 के बराबर भी, अब जल्दी का dimension नहीं मालूम मुझको, x का dimension L है, k का dimension सर हम लोगों निकाल लिया है, ml2, t minus 2, theta minus 1, into यह जो t है, यह temperature है, तो इसका आजाएगा theta, यह आना चाहिए, theta minus 1 से यह theta cancel हो गया, यह 2 से यह भी cancel हो जा रहा है, तो यहाँ से मेरे पास में alpha का dimension है, यह बचों हमारे सामने आ जाता ह It is ML, t minus 2 के बराबर, ML, t minus 2 Bu यह मेरे पास में alpha का dimension आगया, भजे learning, यह energy density के साथ में मैच करना चाहिए, और, यह energy density के साथ में मैच करना चाहिए, तो energy density का dimension must be alpha का dimension, alpha का dimension that is ML, t minus 2 upon beta का dimension अब energy density का dimension मुझको मालूम है, ml2 t-2 divided by L3 किया था, is equals to ml t-2 divided by beta का dimension, ठीक है, यहां से इसको भी solve करके निकाल लेते हैं, यह तो यहां से cancel गर दिया था पहले ही, और अब यहां पर यह M से, यह वाला M cancel हो गया, t-2 से t-2 भी cancel हो गया, अब बस जो मेरे पास में बच रहा है, वो क्या बच रहा है, यहां पर एक L और यहां पर एक L, तो बीटा का जो dimension आ रहा है बच्चो, वो आ रहा है मेरे पास में कित्ता, L square के बराबर, और L square है, मतलब क्या, मेरे पास में यहां पर देखना, सर सभी में तो M भी दिख रहा है है T भी दिख रहा है लेकिन बच्छों यहां पर देखना यहां पर M की पावर 0 है यहां पर भी M की पावर 0 है मतलब पावर 0 रहने का मतलब वन इसका मतलब ऑप्षिन डी is my correct option चलिए next question की तरह बढ़ते हैं चलो next question देखते हैं यह भी memory based question है और इसको समझना बहुत जरूरी है कि ऐसे question जिसमें L, C, R आ रहा है आपको लगेगा कि इनकी dimension क्या है L की C की R की तो आप देखो combination है जो important है आपके लिए आपको याद रखना है कि L और C का combination आए आर और C का combination आए तो हम कैसे करते हैं तो ध्यान से देखो अगर आप तो आपसे पुछ क्या रहा है question में के L, C and R और self inductance, capsidance and resistance तो तीनों quantities आपको दी हुई है which of the following does not have dimension of time तो कौन सी time की dimension नहीं होगी तो अगर आप एक चीज रिकॉल कर पाएं तो कहीं time से जो relation आता था तो मुझे जो याद आप आ रहा है वो RC circuit और LR circuit में आता था time से relation हम एक चीज पढ़ते थे जीसे बोलते थे time constant तो मुझे जो याद आ रहा है कि RC circuit में जो time constant होता था इसको हम टाव बोलें चैजर्ज आप का मतलब का मतलब है यह time है तो इसका मतलब तो dimensionally जो time की dimension और RC की dimension क्या होनी और चाहिए? सेम्ट तो यहां से एक चीज़ देखलो आप कि जो T की dimension आज सी के बराबर तो RC की dimension एक चीज तो मुझे समझ में आ गई कि RC की dimension time के बराबर होगी कि RC दिया हुआ है option में हाँ RC दिया हुआ है तो अगर नेक्स चीज़ आए, अगर हम इस पर देखें लगायार, तो क्या लगायार भी है, आप अगर option में देखो तो लगायार भी है, तो अगर लगायार है, तो इसका मतल़ा इसकी dimension भी, तो हम basically क्या कहा रहे हैं विटा, इसकी dimension, लगायार की dimension भी time के वराबर होगी, तो अगर आप देखें, तो एक तरीका तो यह है कि आप इन दोनों को multiply कर दें, तो T square की dimension आपको आ गई बराबर, L C के, तो इसका मतलब जो under root L C की dimension होगी, वो बराबर हो जाएगी T के, तो इसका मतलब under root L C की dimension T के बराबर होगी, तो अगर आप देखो कि किस की dimension नहीं है, इन L C oscillation में भी यह relation आता है, under root L C, तो अगर आपको याद हो, तो omega जो होता है, वो 1 over under root L C के बराबर होता है, तो यहां से भी आप समझ सकते हो, कि under root L C की dimension भी, और जो omega है, वो होता क्या है, basically, omega होता है आपका 2 pi over T, will be equal to 1 over under root L C, तो आप यहां से भी समझ सकते हो, कि time की dimension है, वो under root L C के बराबर होगी, तो यहां पर इसको याद रखे है, कई वार अकेले L की dimension आजाती है, कई वार अकेले R की dimension, कई वार अकेले C की dimension आजाती है, तो आप इस formula का जब यूज करोगे, तो बहुत जल्दी answer आजाएगा, अगर कोई एक dimension आपने निकाल ली, तो आप सारे answers जल्दी से निकाल पाओगे, चलो ठीक है बेटा, next question करते है, next question देखना बच्चो, अब यहां पर देखना, again यह फिर से एक और एक हम लोगों के पास में principle of homogeneity से ही question उठाया गया, अब देखना यह आप ही कह कह रहा है, the equation of circle is given by x square plus y square is equals to a square, where a is the radius, अब बच्चो अगर a radius है, मतलब हम लोग लेंग्ध की quantity बता रहा है, ठीक है, if the equation is modified to change the origin other than 0,0, अब इसको अगर हम लोग 0,0 से change करना चाह रहे हैं, तो उसके बाद में कहा करें, then find the correct dimensions of a and b in the new equation, at और t by b के लिए, ठीक है, यहां पर t का जो dimension है, वो time नहीं है, वो time का inverse है, बच्चो, अब ध्य इता आएगा, a के dimension के साथ match करना चाहिए, बिल्कुल, तो यहां पर हम लोग बोल सकते है, l आना चाहिए, y का dimension आएगा, यह भी क्या आना चाहिए, l के बराबर ही match करना चाहिए, ठीक है, अब यहां पर अगर हम लोग देखें, इस expression में, तो यहां पर इतने part को अगर मैं देखूं, तो जो x का dimension है, that must match with the 80 का dimension, क्यों, क्योंकि principle of homogeneity हम को यही कहता है, कि same dimension वाली quantities को ही हम लोग add या subtract कर सकते हैं, तो 80 का dimension और x का dimension match करना चाहिए, अब x का dimension हम को मालूम है, sir, क्या है, l है, और a जो है, इसका dimension हम को नहीं मालूम, लेकिन t का dimension हम को मालूम है, t की power minus 1 है, तो यहां से अगर हम लोग निकालना चाहें, तो a का dimension आ रहा है बचों, वो आता है किता, l times t, यह किता आता है, l times t, तो a का dimension हमारे पास में आ गया है, lt, आगे बढ़ते हैं, b के dimension के लिए, b के dimension के लिए, b के dimension के लिए फिर अगे, जो भी मेरे पास में y का dimension रहेगा वही same dimension होना चाहिए, t by b का, ठीक है, अब यहां पर देख, जो y का dimension दिया हुआ है, वो मेरे को किता है मालूम है, l होता है, तो ठीक है, इसको भी हम लोग लिख लेते हैं, l is equals to, t की जगा पर मैं लिख लेता हूँ, t की power minus 1 upon b का dimension, तो यहां से मेरे पास में, जो b का dimension आ रह का dimension होगा, l times t, तो ऐसा हमारे पास में option b है, तो हमारे पास में कौन से सही option होगा है, बच्छो, option b, बहुत simple question, इस type कहीं आएगा तुम लोगों के पास में, ठीक है, चलिए, आगे देखते हैं, next problem, अब आप काओ के पार बार सर आप principle of homogeneity की slides लेके आ गए, और सारे एक ज questions आते हैं, तो आप देखो कि सबसे ज़्यादा questions आते भी principle of homogeneity से हैं, तो अगर आप यहाँ पर देखो, तो question क्या है, question देखते हैं पहले, इने typical combustion, अब इसकी special चीज क्या है, आप मुझे, देखो कितना complicated कर दे है typical combustion engine, आपको कुछ नहीं पता combustion engine क्या होता है, लेकिन इसके W है, work done है आपका W, वाइ, engine जो work कर रहा है, W है, वो आपको दिया हुआ है, alpha square beta e raise to, यह e की power है बिटा, e raise to beta x square over kyt, kt, right, और x, x क्या है displacement है, तो वही, अगर आपन देखे हैं, तो x displacement है, displacement मतलब x की dimension हो गई अपने पास, अगर x को देखे, x displacement, x की dimension हो गई L, और क्या देख आपको एक इंटेस्टिंग चीज़ बताऊं, कि अधिक तरह आप देखो, last question में भी kot साथ में आ रहे हैं, इसका मतलब अगर हम चाहें, तो kot को एक साथ यूज कर सकते हैं, mostly kot आपको questions में एक साथ मिलेंगे, तो अगर हम kot को एक साथ देखे, तो dimension किसके बराबर होगी k multiply by t की, हमने देखा energy of one molecule क्या है, अपना 3 by 2, k into t, तो अगर मैं देखूं, तो k into t की जो dimension होगी, वो energy की dimension की बराबर हो जाएगी, मैं इसको energy की dimension ही लिख लेता हूँ, k into t की dimension, energy की dimension की बराबर हो जाएगी, तो सबसे पहले हम से पूछ किया रहा है, कि हम से पूछ रहा है, क तो alpha की dimension क्या होगी, अब आपको यहाद होगा, कि जो w की dimension है, एक और चीज जो हम important point लिखे लेते हैं, यहाँ पे, question में सबसे important होता है, हम सबसे पहले data extract कर ले है, तो data हमारा क्या होगा, x की dimension होगी, k into t की dimension होगी, और data क्या है, w की dimension, w क्या होता है, w होता है work done, मतलब energy, औ energy क्या है, इसकी dimension चलो, मैं तो energy के बराबर ही लिख लेता हूँ, क्योंकि बार-बार में क्यों नहीं लिख रहा है, मैंने energy की dimension में लिख चाहता है, तो energy की actual dimension लिख लेता है, अब देखते हैं, अब कैसे करेंगे, हम से क्या करा है, अब आपको याद हो कि जो powers हैं, वो dimensionless होत dimensionless क्या है मतलब, सभी की power 0 होना चाहिए, m की power 0, l की power 0, t की power 0, अगर temperature है तो उसकी power भी 0, तो सब कुछ हमारे पास 0 मिलना चाहिए, इसका मतलब क्या है, यह बन हो कि, तो अगर हम देखें तो beta x square की dimension k into t के बराबर मिल रही है, और अगर देखो तो beta की dimension मिल रही है, अपने तो हमें number ही मिलेगा, यह भी dimensionless हो गया, इसका मतलब क्या है, alpha square, यह जो है, alpha square multiply by beta, इसकी dimension किसके बराबर होना चाहिए, w के बराबर होना चाहिए, तो alpha square multiply by beta, इसकी dimension आपको मिलना चाहिए, w के बराबर, अब हमें किसकी dimension निकालनी है, हमें dimension निकालनी है, alpha की, हमने देखा तो यहां से beta की dimension निकाल ली, value feeding करनी है अब तो अपने को, this will be equal to alpha square multiply by beta की dimension मिल रही है अपने को, energy की dimension divided by x square की जो l square मिलके अपने को, will be equal to, और w की dimension अगर अपन देखें यहां से, तो w की dimension अपने लिख लिए आए, पहले ही energy के बराबर है, तो अब देखो तो energy की dimension, energy की dimension तो cancel ह हो गई, तो alpha की dimension है, आपको आ रही है, l के बराबर, तो अगर आपन option देखें, तो कोप सा option अपना सही हो रहा है, इसमें, l मतलब m की power 0, t की power 0, अकेला l की power 0, तो correct answer हो गया हमारा b, तो इस तरह से आप fast answers भी कर सकते हो, जरूरी नहीं है, कि हर बार आप e की dimension लिखते हो, फिर उसको solve करते हो, इस तरह से आप जल्दी solve भी कर सकते हो, चलिए, देखते हैं अगले question को, अब अगला question देखना यहाँ पर फिर से, यहाँ पर कई बर तुमको ऐसा यह match the following type की questions दे सकता है, match the following type की questions में, सबसे बड़िया trick क्या होती है, सर मैं इसमें से randomly, जिसका मेरे को मालूम है, उसके dimensions निकाल करके पहले रख लूँ और उसके पहले option match कराने की कोशिस कर लूँ, सबसे easy option तो वही है, अगर मुझको indirectly मेरे को किसी का भी याद नहीं आ रहा है, तो मैं कैसे solve करूँ, तो बच्चा बस कुछ नहीं करना है, तुषको बस याद रखना है, कि सर यह जो सारी की सारी जो quantities हैं, यह कहां कहां पर आती है, कौन-कौन से formula में आती है, young's modulus, ठीक है, young's modulus, सर यह हम लोगो क ठीक है, strain, अब strain कैसी quantity बच्चो, delta L by L, delta L मतलब, उपर dimension L का, नीचे भी dimension किसका, L का, मतलब, strain तो एक dimension, less quantity हो गई, इसका मतलब, जो y का dimension होगा, मतलब, जो young's modulus का dimension होगा, वो exactly, stress के dimension के साथ में, मैच करेगा, अब stress का क्या चीज पढ़ाता है, हम लोगो ने, सर यह तो होत है, restoring force upon area, restoring force, force का dimension मुझको मालू में, किता, MLT-2 upon area का dimension L square, तो यहां से मेरे पास में क्या मिल गया, young's modulus का dimension मिल जाएगा, किता, ML-1T-2, ठीक है, तो A का option कौन सा गज़ रहा है, ML-1T-2, तो option 3, तो 1 के A के साथ में, मैं यहां पर लिख देता हूँ, 3 मैच करेगा, coefficient of viscosity, सर, coefficient of viscosity का कौन सा formula, चलो, ठीक है, इसके लिए एक काम करते हैं, हम लोग थोड़ा सा अलग जाते हैं, और solve करने की कोशिस करते हैं, सर, मेरे को तो exactly वाल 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 याद नहीं आ रहा था, जिसमें हम लोगों को velocity gradient यूज करना होता है, मेरे को तो सर, याद आया, कि 6 pi eta r v, Stokes law से हम लोगों को formula याद आ रहा था, कि f is equals to 6 pi eta r v, यहाँ पे क्या क्या चीज है, terms क्या क्या है, बस तुमको ये याद रखनी है, f का dimension मुझको अगेन माल हो, मैं किता है, m, l, t, minus 2, 6 pi ये एक number है, dimension less हो जाएगा, eta का dimension मेरे को निकालना था, ठीक है, r मेरे पास मे radius होता है, तो इसके लिए हो जाएगा, l, v, velocity, terminal velocity, इसका मतलब, l, t, minus 1, l, t, minus 1, अब बस बच्चो दोनों तरफ में solve करना है, हम लोगों के पास मांसर आ जाना है, देखो, l से 1, l, cancel, t, की पावर, minus 1 से, यहाँ से, इसको cancel करके, मैं इसको, single minus 1 कर देता हूँ, तो यहाँ प velocity क्या रहा है, ml, minus 1, t, minus 1, तो option, यह 1 के साथ में match कर रहा, planks constant, planks constant, klavy, sir, हम लोगों को मालूम है, sir, कैसे करें इसको, हम लोगों के पास में, हम लोगों को मालूम है, किता होता है, energy का formula हम को मालूम है, energy is equals to, h, mu, लिखते हैं हम लोग, waves के case, अब यहाँ पे, अगर हम में, minus 1, तो बस यहाँ से हम लग इसको solve करें, निकाल लेंगे, तो यह आ जाएगा, ml, 2, t, minus 1, तो h का भी dimension मेरे पास में, ml, 2, t, minus 1, तो यह option 2 से match कर रहा है, अचा, अब इसके आगे, क्या मेरे को work function निकालना है, क्या, work function निकालने की ज़रूरत ही नहीं है, एक ही option बच र में है, बिल्कुल सही, यह हम लोग के पास में आता है, कहां पर, आइंस्टाइन का, जो photoelectric effect होता था, वहाँ पर हम लोग लिखते थे, work function, तो work function क्या होती है, that is the minimum energy required to emit a photon, तो यह minimum energy है, energy का dimension के साथ है, match करना चाहिए, work function भी, simple बात है, तो इसके लिए energy का dimension से match करा देंगे है, energy का function क्या होता है, ml2 t-2, बस इससे match करा देना, और option 4, ऐसे भी लिख भी रहा है, ml2 t-2, यहां से, simple अब इसको तो क्या है, complete मैंने तो एक-एक कर करके solve किया, तेरे को तो इसमें, एक-एक करके भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ कोई भी दो उठा करके solve कर, और सारा answer match करेग ठीक है, ठीक है, चैट. हम किहनी का solve करेंगे, try करेंगे, options में कहां तक सही पहुचे, और देखते कि result कितना जल्दी ला सकते हैं, तो आप देखो, तो हमें torque मुश्रा है, torque अपने को पता है, torque क्या होता है, torque अगर आपको मालूम हो, इसको हम tau से represent करेंगे, torque क्या होता है, r x f, मतलब फोर्स का multiply में, पिस्टेल से कर रहा है, force क्या है, अपना mL, t-2, l से multiply कर दो, तो क्या मिलगे अपने को, mL square, t-2, mL square, t-2, to force के लिए, तो एक आतो हमारे पास क्या आ रहा है, अगर आपन देखें, to mL square, t-2, to force के torque के लिए, तो ये तो second से match हो गया, तो सबसे पहले देख लिए, second से कौ दो options कितम कर दिए, अब next करके देखें, तो next में क्या मिल रहा है अपने को, next मुझे रहा है, stress, जैसा last question में भी stress ही था, तो इसमें भी question में stress आ गया, तो इसका बहुत importance है, कि अगर आपका किसी दूसरी shift में है, तो पिछले वाली shift के जो memory based questions आते है, उन्हें solve करके जाईए उससे आपको क्या फाइदा मिलेगा, कि पिछली चीजें भी देखो कई बार use हो जाती है, तो देखो जैसे stress का use हो गया, तो आप stress का क्या होता है, अभी सबने बताया था, stress क्या है, stress is restoring force divided by area, तो force का भी हमने देख लिया, force is ml t-2, area is l square, तो आपके पास, जो stress की dimension आ रही है को stress की dimension है, ml-1, t-2, तो हम अगर देखें कौन सा option मन रहा है, ml-1, t-2, तो मुझे मिल रहा है, कि b का जो answer है, वो 4 होना चाहिए, क्या देखें, तो देखो आपका answer यहीं कदम, अब आपको next करने की कोई जरूरत है नहीं, आप कितनी जल्दी answer आ सकते है, वो important होता है, आपक चारो option solve करने के जरूरत नहीं है, आपके अंदरे confidence होना चाहिए, कि हाँ, जो मैंने 2 solve की है, वो 100% सही है, बाकि के तो अपने आप सही हो जाएंगे, तो आप देखो, तो correct answer क्या आ रहा है, आपका b का 4 आ गया, आप देखो तो बाकि तो definitely सही होने है, तो correct answer इसका definitely C होना च distance change मतलब pressure gradient, तो pressure gradient क्या है, just verify करा रहा हूँ, answer आ चुका है अपना, तो pressure gradient, gradient बढ़ जब भी आए, इसका मतलब हमेशा यह की चीज होती है, temperature gradient, pressure gradient, distance के साथ में कोई चीज कैसे चाहिए, तो pressure gradient देखें, तो pressure के साथ में, तो pressure की dimension divided by distance के साथ में मतलब L, pressure क्या है, pressure force upon area है, force upon area dimension देखो, ऊपर लिखे हो ही, force upon area की, तो क्या मैं इसको ने सकता हूँ, M, L-1, T-2, divided by, अगर हम देखें, तो L, तो आपके पास क्या आगया pressure gradient की dimension, M, L-2, T-2, तो देखें, कौन सी dimension मिल रही है, तो C का 1, C का 1, option में भी सही मिल रहा है, आप चाहें, तो 3 भी check कर सकते हैं, जिससे आपकी negative marking नहीं हो, कहीं आपने 2 में गलती कर दी है, तो आप तीसरा चेक कर सकते हैं कई बार, तो देखो, definitely 4 जो D है, coefficient of viscosity जो last में सरने कराया ही, तो definitely यह तो सही हो गई, मैं दवारा recheck नहीं करके दिखा रहा हूँ, पर एक means case का correct answer सी ही होगा, तो आप time save करने का ध् सब्सक्राइब होना चाहिए, ठीक है, देखते हैं, next question देखते हैं, देखना बच्चो, अब देखना यह dimensional formula के case में, अब हम लोग डाइमेंशन से बहुत देर से खेल रहे हैं, dimensions का भी है, मों के पास में यह आकरी question है, इसके बाद में हम लोग एर्रस में चले जलेंगे, ठी अब बच्चा यह एक लाइन का answer है, ना तो तेरे को B square की value याद रखनी थी, ना तो तेरे को mu naught का dimension याद रखना था, तेरे को तो बस यह चीज़ याद होनी चाहिए, कि sir, हमारे पास में जो energy density होती है, magnetic field के case में, that is given by B square upon 2 mu naught, इसका मतलब यह जो energy density आ रही है, यह जो energy density आ रही है, इसका dimension और B square upon 2 mu naught, इनका dimension सेम होना चाहिए, और 2 तो मेरे पास में एक number है, इसका मतलब, जो भी dimension मेरे पास में आएगा B square upon mu naught का, यह सेम होगा energy density के dimension के बराबर, और energy density क्या है, energy upon volume, energy का dimension, M L2 T minus 2, volume का dimension, L cube, यह आ गया तेरे पास में, energy density का dimension, dimension, और यह आ गया तेरे पास में, M L minus 1 T minus 2, तो यही dimension होना चाहिए, मेरे पास में, B square upon mu naught का, तो option C दिख भी रहा है, direct, अब जनरली अगर तुम देखोगे, तो तुमको यह देख करके ऐसा रहेगेगा, sir, मेरे को तो यह B का भी मेरे को याद नहीं था, mu naught का भी sir, derive करने में बहुत ज्यादा time लग जाएगा, नहीं, simple question है, देख मैं यहाँ पर इस question को अम लोगों ने include ही इसलिए किया है, कि कई बर question देखने में बहुत ज्यादा tough लग रहा होता है, बहुत ज्यादा time taking लग रहा होता है, but actually में वो time taking होता नहीं है, और बच्चो particularly यह जो dimension वाला जो करने के लिए आ रहा होता है, कि आपको आपको सही तरीके से चीजों को देख करके तुमको यह चीज मालूम है कि नहीं कि यह किस चीज के रिलेट कोड़ता रहता है, बस तो simple है, अगला question देख लेते हैं कि क्या आ रहा है, नेक्स question देखो, हम unit and dimension के question करते करते थट गई तो अब देखते हैं, next question आगे error, यही दो पार्ट से इस chapter के, unit dimension and error, तो यह error पे, जो first type के question देख रहे हैं, इस type के questions आते हैं, तो इस question को देखा है, question में क्या है, कि a body of mass, mass दिया हुआ है मैं body का, and then plus minus क्या होता है, this is error, right, कि आप जब measurement कर रहे होगे, जरूरी नहीं है कि हरवार आप fix measurement कर पाओ, कुछ ने कुछ गलती रह जाती है, तो जब आप 5 kg को measure कर रहे है, mass को, तो आप 0.5 kg की error आ रही है, वैसे हम next जाए, तो velocity में, जो error है, वो velocity के जो unit हमें मिल रहा है, 20 meter per second है, और उसमें जो error है, वो 0. 0.4 का है, हमसे पूछ रहा, its kinetic energy will be, तो हमसे kinetic energy पूछाए, एक तो हम actual kinetic energy निका लेंगे, और kinetic energy है, 7 में plus minus में लिखा है, मतला हमें kinetic energy में error भी लिखालना है, तो अगर हम करें, तो कैसे करेंगे इसको, तो अगर आप solution देखो इसका, बहुत easy solutions है, आपको याद होगा, कि kinetic energy का सबसे पहले formula मालुम होना चाहिए, तो kinetic energy होती है, half m भी इसके, तो अगर आपको याद हो के, errors में क्या करते हैं, कि जो error होगा, fractional errors है, वो add up हो जाते हैं, तो del kyk will be equal to, अगर हम देखें, तो mask error, del m over m, derivative errors को add कर रहा है, plus जो power है, वो आगे आजाती है, to del byd, तो एक तो ये चीज अपने को याद रखने है, जब हम error निकालेंगे, कि मैं, मतलब kinetic energy हो, जब error निकालेंगे, तो एक तो हम इसका use करेंगे, दूसरी चीज देखें हम, तो हमें kinetic energy actual भी निकाल ली है, तो दो options तो हम actual kinetic energy को निकाल की हटा सकते हैं, तो देखो, दो options कैसे हटेंगे, कि kinetic energy will be equal to, तो आप सीधा put कर दो, 1 by 2, mass दिया हुआ है, मुझे, actual mass रखें, 5 multiply by 20 square, तो अगर आप देखो, यहां से आपके पास kinetic energy है, वो आ जाएगी, बनता हो जाएं जूर, तो आप देखो, दो options तो ऐसे जदम होगे, आपको error भी नहीं निकाल ला था, तो next approach में क्या है, तो 2 option, option elimination बहुत important art है विटा, आपकी गलती नहीं होगी, आपकी negative marksing नहीं आएगी, अगर आप option elimination को सीख जाओगे, तो next चीज क्या है, हमसे del k निकालना है, तो del k over actual k की value हमने निकाल ली, 1000 zool will be equal to, error, mass में error है हमारा, 0.5 divided by actual mass दिया हुआ है, 5 kc plus 2 multiply by, velocity में जो error है, वो है 0.4 divided by actual velocity 50 थी हुई है, 20, तो इसको हम solve करेंगे, del k will be equal to 0.5, 1 by 10 बन गया यह, इसको और solve करो, यह बन गया, आपके पस 1 by 50, अब 1000 को दूसरी side लेके चले जाओ, तो यह मिल जाएगा आपको 100 plus, दूसरी side लेके गए हम 1 thousand को, तो यह बन जाएगा, अपना 50 से ही cut करेंगे, 00, यह मिल आपको, अगर आप देखोगे, तो यह मिल जाएगा आपको, अगर हम solve करें, इसको दूसरी वाली side लेके जाएगे, तो यह 100, 1000 इस वाली side आगया, यहां से हट गया यह, तो अगर आप इस वाली side लाओगे, इससे cut कर दो, यह 0 से 0 cut गया, और यह आपका, 20, तो यह आपके आपके पास 40 आगया, मतलब कितना बन गया 140 जूल, तो यह error है kinetic energy में, तो अगर actual value कैसे लिखेंगे, तो kinetic energy की जो value है, वो आगई आपके पास 1000 जूल, plus minus, error कितने का है, 140 जूल का, तो correct answer मिल गया आपने को, 1, तो यह याद रखना है, इसमें simple सा क्या है, कि आपको actual value निकालन आपके पास answer आजाए, next question देखते है, अब बच्चों यहाँ पर देखना है, क्या कह रहे है, two resistances are given, R1 and R2, the percentage error is measured in the measurement of equivalent resistance when they are connected in parallel, ठीक है, बच्चों यहाँ पर इस particular question को देखना, यह बहुत जादा special type का question है, क्योंकि इसको अगर आप किसी दूसरे तरीके से solve करने की कोशि जलत हो सकते हैं, लेकिन जो तरीक है, basic हम लोगों के पास theory of error है, वो क्या आता है, समझना, हमको क्या मालूम है, 1 by R equivalent is equal to 1 by R1 plus 1 by R2, यह हम लोगोंने सीख रखा है, कि हम लोगों को जब parallel connection में लगाते हैं, तो equivalent resistance निकालने के लिए हम लोग formula यह use करते है, अब basically error क्या है, very small change, जो थोड़ी बहुत error आती है, वो बहुत ज़्यादा है, small change होता है, और जब very small change की बारे में हम लोग बात करते हैं, तो बच्चों हम लोगों कहां पर concept लगा ले थे कि चीज का, differentiation का, तो मैं इसी expression को एक काम करता हूँ, दोनों ही तरफ में differentiate कर देता हूँ, दोनों ही तर R1 upon R1 का square, minus D R2 upon R2 का square, अब ये DR equivalent क्या है, very small change in R1, DR1 क्या है, very small change in R1, very small change मतलब ये error तुम्हारे पास में, ठीक है, अब बस simple हम लोगों के पास में, यहाँ पर ये values फुट करते जानी है, उसके पहले हम लोगों को क्या चीज निकालना था है, यहाँ पर ये R equivalent की value हम actual quantities, तो R equivalent हमारे पास में आ कितार है, यहाँ पर अगर मैं R equivalent निकालना चाहूं, तो यह आ रहा है किता, 150 divided by 25, तो यह आ जाता है 6 ohms, R equivalent होता है 10 और 15 का 6 ohms का, तो simply हम लोग ये सारी की सारी values को, इसमें put कर देते हैं, और DR equivalent निकाल लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर भी देखना माइनस से माइनस साइन, ऐसे भी कैंसल हो जा रहे हैं, और हमेशा हम लोगों को एक बात याद रखने हैं, कि error समेशा add up ही होंगे, कभी भी subtract नहीं होते हैं, तो add up ही होंगे, बस यहाँ पर यहाँ पर इस चीच को solve करना है और देखना है, अब इसमें value put करना चालू करता dr equivalent upon 6 का square, that is 36 is equals to dr1, that is 0.5 upon 10 का square, that is 100 plus 0.5 divided by 15 का square, that is 225, अब बचो अगर मैं इसको solve करूँ, तो यहाँ पर मेरे पास में क्या मिल जाएगा, dr equivalent, इसकी value अगर मैं चाहूँ, तो यहाँ से calculate करके निकाल सकता हूँ, ठीक है, लेकिन सर हमें तो चाहिए क्या, percentage error चाहिए, percentage error निकालने के लिए मैं एक काम करूँ क्या, इसके नीचे में जो r equivalent आ रहा है, इसको ऐसा ही रख लेता हूँ, और एक r equivalent को इधर पर ले जा करके multiply कर दूँगा, तो यहाँ पर मेरे पास में answer कितना आ जाना चाहिए, 6 into 0.5 by 1000 plus 0.5 upon 225, अब बस बच्चो तुमको भी इस expression को solve करना है, तो तुम्हारे पास में relative error in r equivalent आ जाएगा, अगर इसको percentage error में convert करना है, तो मेरे पास में इसी quantity को multiplication by 100 करना पड़ेगा, और हमारे पास में complete answer आ जाएगा, अब बस simply इसको solve करना है, अगर आपनों solve करेंगे तो most probably आपको जो answer आएगा, यह आएगा 4.33, अब इसको तरीका solve करने का यही रखना है, आप कहीं भी इस type का formula use नहीं करना, कि sir हम लोग इसको solve करने के लिए ऐसा कर देते हैं, कि r equivalent is equal to r1 r2 upon r1 plus r2, यह कि आप जो basics है, उन्हीं में stick करो, और इसमें ही आगया आप पर पर प्रोसीर करते रहिए, तो इसका answer आपके पास में आज आएगा 4.33, इसको बस simply आपको solve करना था, चलिए. Last question, बहुत अच्छा question है, आप हमेशा याद रखें उस question को, ऐसा है कि वो question कही बार repeat हुआ है, इसके J-E में ही नहीं, अगर आप bit set या पर कोई दूसरे exam दोगे, तो उनमें भी question repeat हो जाता है, इसलिए याद रखें, जब भी पहला combination, तो वो capsidens के साथ में भी एक वार ऐसा vernier caliper और screw gaze पढ़ेंगे, तो अभी हम vernier caliper वाला या question है, इसको देखते है, अब आप पूछोगे traveling microscope क्या होता है, जिससे किसी तरह से हम distance major करने की कोसिस कर रहा है, जो हम करके, microscope है, इस traveling microscope has 20 divisions per centimeter on the main scale division, तो एक main scale division है, उस में 20 division है per centimeter में, मतलब 1 centimeter को आपने जो divide किया है, वो क कितने divide division दिये हुए है, आपके पास 20 divisions दिये हुए है, आपके पास 20 divisions है यहाँ पर, यह 20 divisions है आपके पास और यहां से यहां तक जो length है आपके पास 1 centimeter, जनरली आप अगर meter scale दो के तो उसमें कितने 10 divisions होते है अपने पास, देकिन इन्हों ने दे दिया किने हमारा जो main scale division है, as total 50 divisions, और हमें दिया हुआ है 25 vernier scale divisions are equal to 24 main scale divisions और आपको दिया हुआ किस तरह का division है, कि 24 vernier scale division will be equal to 25 vernier scale division है, अगर आपन देखे है तो कितना दिया हमारा, 25 vernier scale division is equal to 24 main scale division, आप से पूचा क्या है, what is the least count of traveling microscope, तो आप से least count पूचा है, तो least count होता क्या है, यह दियान रखे है अपन, least count है क्या, least count basically आपको बताता है, कि instrument कम से कम कितना measurement correctly कर सकता है, तो उसको अपन बोलते है least count, तो अगर अपन देखे है, तो least count निकालने का तरीका क्या होता है हमारा, कि अगर आप 1 MHD में स में स्केल डिवीजन में से 1 VHD को सब्ट्रेक्ट कर दो, तो आपके पास least count आजाए, तो अगर यहां से देखे हैं, तो आपको क्या मिलेगा, 1 VHD, तो मैं देखूं तो 1 VHD किसके बराबर होगा मेरा, will be equal to 24 over 25 MHD, तो मैं least count को क्या लिख सिपता हूं, this will be equal to 1 में स्केल डिवी 5 MHD, तो अगर यहां से देखें, तो least count की जो value है, वो आ रही है, 24, 5 minus 24, 1 over 25 MHD, तो यह अपने पास least count आ रहा है, लेकिन अभी सार, least, MHD, तो अपने को पता ही नहीं है, MHD कितने का है, मतलब जो MHD, MHD, तो MHD, तो MHD, तो MHD, तो मैं स्केल डिवीजन की जो reading है, वो देखे कि 1 cm में मिलेगा अपने को 20 division, तो अगर हम देखें, तो 1 division कितने का हो जाएगा, 20 division है हमारे, unitary method लगा रहे है, 20 division है, 1 cm के और आप, तो 1 division मिलेगा हमे, will be equal to 1 over 20 cm, value feed करनी है, इसको यहाँ पुट कर दें, तो this will be equal to 1 over 25, multiply by 1 over 20 cm, तो आपके पाल जी बन गया, 1 over 500 cm, लेकिन answer देखें, तो answer किसमें दिया हुआ है, answer 0.02 cm, मतलब इसका division कर दे, इसका आप division करोगे, तो आपके पास क्या में लेगा, 0.002 cm, तो correct answer होगे, आपका C, तो least count हमें ध्यान रखना है, कैसा भी, यह नए instrument से विटा, हमेजसा least count fix नहीं है, standard instrument होते हैं, उनमें least count fix है, लेकिन standard नहीं है, आपको पहले से details दे रहा है, किस step का division है, किस step का measurement है, वनियर scale भी change कर दिया, मैंने scale भी change कर दिया, बहुत important question है, ऐसे questions कई बार आते हैं, next questions करते हैं, आगे देखना बच्छो, अब देखना, यहाँ पे क्या कह रहा है, the maximum error in the measurement of resistance, current and time for which the current flows in an electrical circuit are 1%, 2% and 3%, अब क्या कह रहा है, the maximum percentage error in the detection of dissipated heat will be, अब heat किता dissipate हो रहा है, तो Joule's law of heating से हमको मालूम है, कि heat जो dissipate होता है, that is given by I square RT, ठीक है, अब अगर मेरे को percentage error पूछ रहा है, तो percentage error in heat is equal to, अब errors का case में हम लोगों के पास में क्या आता है, बच्छो, 2 times percentage error in I, plus percentage error in R, plus percentage error in T, basically हम लोगों के पास में जब कभी भी quantities multiply हो रही होती है, तो उन सभी का, जो relative error होता है, उसको हम लोग directly add कर देते हैं, relative error को multiply by 100 करने से हमारे पास percentage error रहा रहाता है, तो उस सारा का सारा step मैंने एक ही बार में लिख दिया है, यहाँ पर, अब बस बच्छो, यहाँ पर value हम लोगों को put करते जाना है, देखते जाका करना है, 2 into percentage error in I, तो यह किता हो जाएगा, 2 into 2, plus percentage error in R is 1, plus percentage error in T is 3, तो आंसर आगया मेरे पास में किता है, 4 plus 4, that is 8, तो आंसर आएगा मेरे पास percentage error in heat dissipated will be 8, तो बच्छो देख, यहाँ पर भी तेरे को बस यह बास याद रखना था था कि तेरे को Joule's law of heating याद रहे, बस, बांकि तो question बहुत ही जादा simple है, बहुत easy ह यहाँ पर maximum error कैसे निकाला जाता है, यह concept बहुत ही simple concept है, बस यहाँ पर यह थी जीश था बच्छो तुम्हारे पास में, चलिए अब लोग आगया दिखते है, तो एक type के questions होते हैं, वो होते हैं, जिनमें हम least count निकालते हैं, अब यह दूसरे type के question है, question पढ़ते हैं, error of minus 0.05 cm, while measuring the diameter of a spare, the man scale reading is this, and coinciding, vernier scale division is 5.5, और हमसे पुचा है, इदा correct diameter बिल की, तो correct diameter, जो correct measurement है, वो क्या होगा, तो अगर हम लिख ले हैं, तो हमें दिया हुआ है, वरnier constant, vernier constant क्या होता है, यही होता है least count, यहां पे जिसको अपन least count, जो vernier कहली पर का, जो least count है, उसको हम बोल रहे है, vernier constant, तो least count जो मिल रहा है, वो है आपके पास 0.1 m, दूसरा क्या दिया हुआ हुआ है, और 0 error क्या दिया हुआ है, negative में दिया हुआ है, 0 error आपको दिया हुआ है, तो negative error है minus 0.05 cm next क्या है next दिया हुआ हमाँ burnier division और आगे पढ़े उससे पहले हमाँ main scale division जो MSD की reading है MSD दिया हुआ है 1.7 cm और coincide कर रहा है जो VSD की reading है 1-year scale division में जो reading दी हुई है वो दी हुई है 5 यह 1-year scale की reading है और यह आपके पास main scale की reading तो हमसे पूचा क्या है कि actual reading क्या होई तो देखो simple सा तरीका क्या होता है विटा कि हम अगर reading देखें तो reading क्या होती है will be equal to अगर हम least count का multiply करते है man scale division प्लस जो man scale के जो भी reading है man scale division का जो reading है प्लस और जो reading हमारे पास vernier caliper का reading है multiply by least count तो यह अपने पास reading आएगी तो अगर हम द्यान से देखें इसमें तो reading दी हुई है 1.7 plus vernier scale में 5th division के साथ मिल रहा है multiply by least count दिया हुआ है आपको 0.1 mm तो हम 0.1 mm का multiply क्यों तो यह reading है लेकिन हमें निकाला है correct reading क्या होगी क्यों क्यों क्योंकि 0 error भी साथ में दिया हुआ है तो correct reading क्या मिलेगी आपको अब एक ची ध्यान रखो जब भी 0 error negative होगा तो वह add होता है 0 error अगर positive होगा इसका मतलब है कि हमको वह subtract करना पड़ेगा यहां पर देगा तो negative दिया हुआ है 0 error तो हम क्या करेंगे जो reading आई अपनी उसके साथ में इसको add करते हैंगे तो आपके पास actual reading क्या मिल रहेगी 1.7 cm में है reading का बहुत importance है 1.7 cm plus 5 multiply by 0.1 अब आप यहां पे आप देखोगे तो mm में दिया हुआ है और आप से answer cm पर पूछ रहा है तो हम किसमें convert कर लेंगे इसको अगर आप चाहो तो क्योंकि 0.1 mm दिया हुआ है तो हमें इसको convert करना पड़ेगा cm में तो cm में convert करने के प्लस 0.05 cm तो अब अगर हम इसको आगे solve करें तो अपने को क्या मिलेगा 1.7 प्लस इसका multiply कर देंगी हो जाएगा 0 1.01 का 5 से multiply करोगे तो यह मिलेगा 0.05 प्लस 0.05 cm इसको और further solve करें तो आपको मिलेगा 1.8 cm अब यहां पर आपको और और भी गलती कर सकते हो आपको कई बार आपको लगता अच्छा 1.8 अच्छा 1.8 आगया तो 1.8 लगा दे लेकिन answer हमें cm में नहीं दिया answer दिया हुए आपको 10p-2 cm में तो आप इसको माइनस 2 में convert करोगे तो क्या मिलेगा आपको 180 multiply by 10p-2 cm तो correct answer होगा आपका 180 तो correct answer आगया आपके पास 180 numerical type question था तो अमेसे numerical type में याद रखना है कि end में यह unit दी हुई है हमें इस ही unit में answer देना है unit की वज़ए से numerical type कही बार घलत हो जाता है और याद रखना है कि यह reading major करने क यही तरीका है विटा maniscal division plus dhd plus least count और negative error को आप देखोगे कि अगर negative में है तो negative error को अपन एड कर देते हैं अगर positive error है तो right subtract कर देते हैं चलो next question देखते है अगले question को देखना बच्चो अब यहाँ पर आगे हैं देख यह फिर से वही question हमारे पास है percentage error measurement बच्चो देखो यह इस type के question frequently repeat हुए हैं हमनों वैसे ही questions को उठा करके लेकर क्या हैं जो questions बार बर repeated same concept पर आ रहे थी जैसा कि देखा हम लोग ने अभी जब पहले question जो मैंने discuss किया वो भी same इसी concept पर था क्या कह रहा है for z is equals to a square x q y की power 1 by 2 where a is constant अब अब अगर a constant है तो उस पर कोई error का measurement रहेगा इसमें कोछ error आई नहीं सकता अब पहले ही constant है ठीक है if percentage error in measurement of x and y are 4% and 12% respectively then percentage error of z will be ठीक है तो देख लेते percentage error in z इसको लिखूँ तो देख percentage error in z is equals to a is constant है इसका मतलब इसमें कोई error की possibility है इसको अलग कर दे अब इसको मैं लिख सकता हूँ कि 3 times percentage error in x plus half times percentage error in y बस simple इतना ही करना था अब percentage error in x is given as 4 ठीक है लिख लेते हैं 3 into 4 plus percentage error in y is given as 12 तो यह को लिख लेते हैं half into 12 तो answer किता आ रहा है 12 plus 6 that is 18 तो percentage error in z will be 18 percent किता हैगा percent 18 percent percent में पूछ रहा था तो answer मेरे पास में आगा किता 18 इतना simple question इतना easy समझ कि questions इसी type के आएंगे simple repeat होते रहेंगे बस यहां पर तुमको याद रखना है कि जबर जस्ती तुमको इसको देख करके confused नहीं हो जाना है कि सर यहां पर यह a square दे दिया constant है इसका तो percentage error mention ही नहीं था मैं कैसे solve करूँ भाया constant है constant मतलब उसको हम लोगों ने पहले ही मान रखा हुआ है कि भाया उसमें कोई भी error नहीं है उसमें 0% का error है तो यहां पर चाहता तो यहां पर लिख सकता था plus two times percentage error in a लेकिन percentage error in a इसकी value किती थी 0 तो यह आता ही नहीं इसको लिखने के कोई sense नहीं बनता इसका मतलब answer 18 ही नहीं है सहीं है ठीक है क्या चल्ट यह भी वैसा ही question है जैसे हमने पिछला question देखा है हमसे क्या गह रहा है कि resistance r equal to v over i और v voltage दिया हुआ है अपने को plus 50 plus minus 2 मतलब यह बाला part error हो गया ऐसे current दिया हुआ है 0.2 तो यह अपना error हो गया 20 plus minus 0.2 second part error है next percentage error in r in x% मतलब हमसे पूचा है कि r में कितना percent error होगा जैसा पिछला question किलकुल ऐसा ही question है पर यहां पे आपको यह याद रखना है बिटा कि अगर मैं error निकाल रहा हूं r में तो मैं कैसे लिखूंगा del r over r will be equal to del v over v अब आपको लगया कि i की power minus वाल है तो minus लेकिन error में minus नहीं होता बेटा सारी error हमेशा add होती है गलतिया आपकी हमेशा add होगी कभी subtract नहीं होगी लाइक में तो add कर दी plus del i over i ध्यान रखें इसको गलतिया हमेशा add होती है गलतिया कभी घटती नहीं है कि एक गलती में से द देखें तो r का formula अपने को v over i दिया हुआ है तो सबसे पहले में r simple निकालने है r will be equal to तो अगर percentage पूछ तो जरूरी ही नहीं है r निकालना तो हमें सिर्प हुआ से multiply करते है 100 का multiply करते है del v over v del r over r मतलब percentage में कितना change आएगा will be equal to del v, del v कितना दिया हुआ है 2 का error है कितने में 50 multiply by 100 plus del i over i करेंगे 0.2 over 20 multiply by 100 क्योंकि percentage error के बारे में बाग कर रहा है तो हमें percentage error कितना मिल जाएगा in r will be equal to यहां से हम solve कर लें तो यह 2 हो गया यह आपके पास 1 बन गया अगर आप देखोगे तो 2 x 4 बन गया 4 प्लस 1 बतलब कितने परसेंट बन गया आपके पास 5% error 5% error आगया आपके पास resistance में जैसा पिछला question तो प्लेकुल बैसा ही question है बस errors को add करना है related errors को तो लो next question करते है अगले question को देख बच्छा क्या कह रहा है अब देख जैसा कि हम लोग ने बढ़ा था कि सर ने बताया था कि कुछ standard measuring instruments है हमारे course में यह आपके experimental physics में आते हैं तो उसी में हम लोग के पास में दूसरे type का experiment है यह जो device दिख रहा है हमारे पास में इस device को बच्छों हम लोग कहते हैं क्या this is my screw gauge screw gauge है screw gauge किस काम आता है पतले पतले जो diameters रहते हैं चोटे चोटे जो diameters रहते हैं उनको measure करने के लिए हम लोग इसको use करते हैं कई पर तुमको device का नाम micrometer भी लिखेगा micrometer भी nothing बट screw gauge ही होता है इसी type के device है अब देख समझ क्या कह रहा है in an experiment to find out diameter of wire using the screw gauge the following observations were noted अब देख screw gauge जो रहता है बच्चोँ यहाँ पर इसका जो mechanism रहता है वो कैसा काम करता है actually में यहाँ पर हम लोगों के पास में यह जो part है यह एक screw है अब इस screw में जैसे जैसे हम लोग इसको उपर से अज़ा तरन करना चालू करते है वैसे यह screw है वो आगे पीछे होता है जब मैं अगर इसको एक complete rotation कर दूँ इसको एक completely rotate कर दूँ तो उतने में यह जो screw है यह कित 0.5 mm on main scale in one complete rotation इसका मतलब क्या इस screw watch का जो मेरे पास में pitch है इसका जो pitch है that is 0.5 mm ठीक है the total divisions on the circular scale अब देख यहाँ पर यह जो circular scale है यह वाला यहाँ पर इसमें divisions बने हुए रहते हैं बहुत सारे number of divisions बने हुए रहते हैं depending upon कि तुम्हारा इस device कैसा use कर रहे हो यह number of divisions कम यह ज्यादा भी होते हैं इस particular device में total number of divisions हो किते हैं 50 50 कहने का मतलब क्या अगर मैं इसको complete एक rotation मार देता हूं तो मेरे पास में 50 divisions मैंने इसको रोटेट किया हुआ है उतने में यह आगे किता बढ़ रहा है 0.5 mm इसका मतलब अगर मैं इसको थोड़ा सा हलका सा बस हलका सा एक division इता मूव करूं तो यह किता आगे जाएगा तो व हमारे पास में pitch दिया हुआ है इस divided by number of divisions number of divisions in circular scale in circular scale तो number of divisions किते हैं 50 तो इसका least count किता हो गया 0.5 divided by 50 तो इसका हम लों के पास में least count भी हमारे पास में आ जाना है किता आएगा यह 0.5 0.1 mm का मेरे पास में इसका least count आ चुका है ठीक है the main scale the main scale reading is 2.5 mm अब इसका main scale कौन सा है यहाँ पर जो reading तुम्हारे पास में दिख रहा होता है यह तुम्हारे पास में में इसकेल मतलब क्या एक complete rotation माना तक ता move कर रहा दो दूसरा rotation मारेंगे तो यह आगे बढ़ेगा ऐसा करते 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 तुम्हारे पास में में इसकेल का रीडिंग आ रहा है यह कितार है 2.5 mm ठीक है अब उसके पर क्या कह रहा है the 45th division of circular scale is in the pitch line जो 45th division है वो इस pitch line के साथ में match कर रहा है वो यहाँ पर दिखा भी रहा है कि 45th division match कर रहा है अब तुमसे पूछ रहा है और instrument जो हम यूज कर रहे हैं उसमें negative error भी है negative error मतलब क्या जब मेरे पास में इसको मैं normally जब इन दोनों के दोनों के jaws को अगर मैं एक दूसरे के साथ में चिपका करके रखूं तो ideally value मेरे पास में क्या आनी चाहिए थी 0 आनी चाहिए थी यह 0 ना करके कुछ और reading आ रही है और वो जो reading यह लेंगे जैसे आम लोग वर्ण यरी स्केल में निकालते थे की reading निकालने का तरीका क्या होता है जो हम लोग reading निकालेंगे इस reading विल भी main scale का reading plus least count into circular scale का reading यह reading मैं read करूंगा तो यह reading के तिया रही है main scale का reading किता दिया हूए 2.5 तो वह आ यह आ गया 2.5 प्लस लीस्ट कांट किता हो गया, 0.01 इंटू सर्कुलर इसकल का रीडिंग किता है, 45, तो इसको अगर मैं solve करूँते हैं, यह किता है मेरे पास में, 2.95 mm का रीडिंग आया, लेकिन यह मेरे पास में फाइनल आंसर है क्या, नहीं, यहां पर मैंने अभी भी 0 एरर को सब इतना है क्या, नेगेटिव 0 एरर आ रहा है, मतलब इतनी value आ रही है, इतना मेरे को इसमें और बढ़ाना पढ़एगा, पहले its total value और यह बढ़ाना पढ़एगा. तो इसमें हम लोगों के पास में इतनी value और add कर देंगी, तो यहां से मेरे पास में खना न पढ़ए 2.98 mm का, 2.98 mm का, तो option C is my correct option, चलिए, last question की तरफ बढ़ते हैं, इतना जितना बड़ा question आपको लिख रहे हैं, उतना बड़ा question है, इससे दो-तीन चीज़े उनको सीखने हैं, इस question से, वो सीखते हैं, सबसे पहले question पढ़ा है, question क्या है, एक experiment है, उसमें क्या है, यंग's modulus की value निकाल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, यंग's modulus की value निकाल रहे हैं, और यंग's modulus निकालने का कुछ formula देखा, तो ऐसा कुछ formula दा टेफसा, क्या है, y equal to m g l q over 4 b d q over delta, कुछ इस तरह का formula है, और हमको दिया हुआ, एक table दी हुई है, उसमें दिया g की value तो आपको fix दे दिया, 9.8, ये value आपको पहले से मालुम थी, without any significant errors, right, कोई भी significant error के, आपको क्या दे दिया गया है, different observations की value दे दी गयी, और आपको क्या दिया हुआ है, least count of the equipment used, तो least count क्या होता है, equipment का होता है, आप अगर meter scale से measure कर रहे है, तो meter scale की एक limit है, उससे आपे अगर हम क्या कर रहे है, जो instrument use कर रहे है, उसका आपने को इस limitation दिया हुआ है, वो क्या दिया हुआ है, आपको least count है, तो जैसे आप 2 kg, object value है 2 kg, लेकिन उसमें error कितना है, वन ग्राम का, ये error क्यों बोड़ रहा है, least count क्यों क्यों बोड़ रहा है, क्योंकि ये limitation है, इस से ज़्यादा accurately measure कर ही नहीं सकता था आपका instrument, मतलब ये तो गल्ती हो सकती है, एक ग्राम इधर उदर आपके instrument से हो सकता है, तो ये actually measure, जो least count है, वही क्या हो जाएगा, error हो जाएगा due to instrument, तो अगर आप देखोगे, तो 1 gram का ये है, ऐसे आपको बहुत सारी value दी ही है, mass है, तो mass में error दी हुई है, G में error तो दी नहीं है, तो G की value तो आपको fix दे दी, इसका मतलब G के error की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बागी क्या है, L है, तो length of the bar, तो length of bar में आपको क्या दिया, 1 mm का दिया हुआ है, तो आप measure कर रहे है, यहाँ ज्यान रखना है इधर gram है और इध का बहुत खास कया रखा जाता है, length of the bar में अपने को error दी हुई है, thickness of the bar जो की D है, बागी मतलब यह major कैसे किया जा रहा है, जब आप किसी एक rod को इस तरह से रखोगे और उस पर इक बेट लटका होगे न, तो क्या होगे नीचे की तरफ ऐसे दव जाएगी, तो इस तरह से major किया जा रहा है, लेकिन आपको इससे कोई मतलब नहीं है, कैसे experiment किया है, आप से तो बस error की बात कर रहा है, दूसरी चीज़ देखें, तो depression जो है, यह delta की value है, वो आपको दे हुए 0.01, और यह error है, और value actual 5 mm, हम से पूचाएं कि fractional error क्या होगा, तो आपको अगर याद हो, तो यह पताया था, मैंने आपको, कि fractional errors क्या होते है आपस में, हो जाते हैं, तो अगर हम देखेंगे, तो Y किस पर depend कर रहा है, M पर depend कर रहा है, L पर depend कर रहा है, B पर और D बाकी तो G और 4 और देल्टा बाकी तो constant है G 4, तो अगर हम देखेंगे, तो कैसे करेंगे, next जेखे अगर अपन इसको चलो लिख लेते हैं, यहीं लिख लेते हैं, चलो, space नहीं अपने पास, यहीं लिख लें, तो delta y, चलो, इस यह error का आपने पास space मिल गया, young's modulus will be equal to दिया हुआ है, अपने को, mz, lq, over 4, dq, 4b, dq, delta, 4b, 4b, dq, delta, next, 4b, dq, delta, तो आपको करना क्या, error निकालने हैं, देखो, error कैसे निकालना है, येंग's modulus में error निकालना है, तो delta y, over y, will be equal to, delta m, over m, plus g में तो error ही नहीं, 3, delta l, over l, plus, b में error क्या होगा, delta b, over b, plus, b में error क्या होगा, 3, delta d, over d, plus, यहाँ पर क्या मिलेगा, del cube में, और ये जो delta है, small delta होगते है, over delta, क्योंकि power l, तो ये आपके पास basic formula है, delta y, over y, में error आजाए, तो देखो, मैं आपको करके दिखाता हूँ, अगर आपको याद हो, तो last में आपको दिया हुआ है, जो error है, आपके पास, जो mass में error है, वो है 1 gram, आप कैसे लिखोगे, इसको mass में error हो, 1 gram error है mass में, तो हम लिख देंगे, 1 gram divided by actual mass, actual mass कितना है, 2 kg, लेकि 2 kg को आप क्या लिखोगे, आप धिखान रखो, 2 kg को, 2 kg नहीं लिखोगे, unit change करना पड़ेगा, 2000 gram, या तो ऊपर unit change कर लो, या फिर नीचे unit change कर लो, plus 3, अगर आपन देखे है, तो del L की value है, del L की value आपको क्या दिया हुई है, आप देखोगे, del L जो length में error दिया हुआ है, del L दिया हुआ है 1 mm का, और 1 meter आपके पास actual value है, तो 1 mm के लिए आप क्या देखोगे, 1 mm divided by 1 meter, तो 1 meter में कितने हो जाएंगे 1000 gram, plus B में error देख लो, B में क्या दिया हुआ है आपको error, B में error दिया 0.1 mm और actual value दिया 4 cm, तो हम इसको value put करते है, 0.1 mm, 4 cm को भी mm में change करना पड़ेगा, 40 mm हो जाए, plus 3, delta D over D, delta D over D, delta D में दिया हुआ है 0.01 mm और इदर दिया हुआ है 0.4 cm, तो आप अगर actual value रिखोगे, 0.4 cm, 0.4 cm, 0.1 mm, 0.3 multiply by 0.001 mm divided by 0.4 cm में है, 10 का multiply कर दो, mm में करवाट हो गया, plus last है आपके पास delta में error, तो delta में है 0.1 mm का error है, और इसकी actual value रिखोगी है 5 mm, अब क्या लिख दोगे, 0.01 divided by 5, 0.1 ही है, तो आया आप इसको solve कर लोगे, तो आपके पास actual error आ जाएगा, calculation आपको करना है, calculation आपका strong होना चाहिए, जे इमेंस आपके calculation पर बहुत सारे questions पूछता है, और आप जितना fast calculation कर पाओगे, आप उत्तरा अच्छा excel करोगे, जे इमेंस में, तो आप धियान रखें इस topic के वारे में, तो यह तहा हमारा, आप answer निकाल सकते हो, इसका जो delta y over y आपका आ जाएगा, actual जो answer आ रहा है आपका, तो क्या है, आपका answer है आपके पास, p answer दिया हुआ है, 0.0155 mm, तो आप अगर यह answer निकाल पाओगे, तो आपका correct answer आ जाएगा, तो आपके पास basically, यह तहा हमारा discussion, unit and dimension का, good luck बेटा, आप इस topic को जितना अर्ची से excel करोगे, आपको तना ही ज्यादा, अच्छा करोगे, इसी भी topic, बस, बहुत ही simple topic है, इसके लिए मैं बच्चों सही recommend करोगा, कि जिस भी दिन आपका JEE हो, उसके पहले मुश्किल से आद लग रहा है, इसक्राइब के questions में, तो बच्चों, तुमारी practice ही नहीं है, बाकी, बहुत आसान chapter है, बहुत easy chapter है, all the best, all the best, goodbye, bad stop.